हेलो एवरीवन, तो आज हम समझने जा रहे हैं jurisprudence के इंपॉर्टेंट mcq को। jurisprudence के mcq समझने से पहले शॉर्ट में जो है हम jurisprudence के बारे में समझ लेते हैं। jurisprudence को हम आसान शब्दों में समझे तो विधि के विकास का क्रमबद्ध अध्ययन है। Jurisprudence is systematic study of the development of law, यानी कि विधि शास्त्र विधि के विकास का क्रमबद्ध अध्ययन है। यानी कि जो लॉ पहले किस रूप में था, किस फॉर्म में था, आज हम लॉ को किस फॉर्म में पढ़ रहे हैं, किस रूप में पढ़ रहे हैं, लॉ का जो विकास हुआ है पहले से अब तक, उसकी हम स्टडी करते हैं jurisprudence में। Jurisprudence is systematic study of the development of law, यानी कि विधि के विकास का क्रमबद्ध अध्ययन है। अब हम बात करते हैं jurisprudence के बहुत ही important topic schools of jurisprudence. अब ये स्कूल्स ऑफ jurisprudence क्या है? jurisprudence में बहुत सारे जूरिस्ट आए, विधि शास्त्री आए, उन्होंने अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से जो है jurisprudence को डिफाइन करा। इन्हीं जूरिस्ट की आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग जो है jurisprudence को अलग-अलग कैटेगरीज में बांट दिया है। ये कैटेगरीज ही स्कूल्स कहलाई, यानी कि शाखा कहलाई। कुछ विधि शास्त्रियों ने जो है jurisprudence का एनालिटिकल अध्ययन करा, यानी कि विश्लेषणात्मक अध्ययन करा, तो जो है एनालिटिकल स्कूल बना, यानी कि विश्लेषणात्मक स्कूल बना। तो कुछ ने ऐतिहासिक अध्ययन करा तो हिस्टोरिकल स्कूल बना। तो कुछ ने विधिशास्त्र को प्राकृतिक बताया, नेचुरल लॉ से बताया, तो जो है नेचुरल लॉ स्कूल बना। तो कुछ ने कहा कि jurisprudence जो है सामाजिक विचारधारा पर आधारित है, यानी कि सोशियोलॉजिकल स्कूल पर आधारित है। तो ऐसे ही विधि शास्त्रियों के मतों को अलग-अलग कैटेगरीज में डिफाइन कर दिया गया। ये कैटेगरीज ही स्कूल कहलाई। अब ज़रूरी नहीं है कि कोई एक जूरिस्ट किसी एक स्कूल्स में है वो दूसरे स्कूल में नहीं हो सकता। ऐसा भी हो सकता है कि एक विधि शास्त्री जो है एक से अधिक स्कूल्स में हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि एक विधि शास्त्री जो है एक ही स्कूल्स में रहे, एक ही शाखा में रहे। ऐसा भी हो सकता है कि एक विधि शास्त्री के विचार जो है कई शाखाओं से मिल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, custom is the badge and not a ground of origin of positive law, who said this? रूढ़ी वास्तविक विधि का एक लक्षण है, उसकी उत्पत्ति का आधार नहीं है। यह किसने कहा था? आपके ऑप्शन है option A Maine, option B Savigny, option C Austin and option D Bentham. And the right answer is option D Bentham. Question number 2 है, which one of the following schools gave birth to the concept of human rights? निम्नलिखित शाखाओं में से कौन सी एक ने मानवाधिकारों की संकल्पना को जन्म दिया? ऑप्शन है आपके, option A historical school, option B natural law school, option C realist school and option D sociological school. And the right answer is option B natural law school.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the following person is the author of the book the concept of law. निम्नलिखित व्यक्ति द कॉन्सेप्ट ऑफ लॉ का लेखक है। आपके ऑप्शन है option A Hart, option B Austin, option C Bentham and option D none of the above. And the right answer is option A Hart. The concept of law जो बुक है उसके ऑथर थे हार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who amongst the following is the propounder of the theory of Volksgeist. निम्नलिखित में से कौन लोक चेतना के सिद्धांत का प्रतिपादक है? ऑप्शन है आपके, option A Hegel, option B Kant, option C Maine and option D Savigny. And the right answer is option D Savigny. जो वॉल्गीस्ट थ्योरी थी यानी कि लोक चेतना का सिद्धांत था वो सेविनी ने दिया था। जो मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ पूरे क्वेश्चन देखिएगा, किसी भी क्वेश्चन को हल्के में ना लीजिएगा, बहुत ही बारी एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, theory of Savigny was based on. Savigny का सिद्धांत किस पर आधारित था? Option A Greek law, option B common law, option C Spanish law and option D Roman law. And the right answer is option D Roman law. Question number 6 है, who has observed that on denotes to the relations between a person and object forming the subject matter of his ownership. किसने कहा था कि स्वामित्व एक व्यक्ति और एक चीज़ जो स्वामित्व की विषय वस्तु है के बीच के संबंध को प्रकट करता है? ऑप्शन है आपके, option A John Austin, option B John Salmond, option C Holland and option D Roscoe Pound. And the right answer is John Salmond, option B. Question number 7 है, who amongst the following said that jurisprudence is the philosophy of positive law. निम्नलिखित में से किसने कहा था कि विधि शास्त्र प्रतिष्ठापित विधि का दर्शन है? ऑप्शन है Gray, Holland, Hart, Austin. And the right answer is option D Austin. Next question है, who describe jurisprudence as a lawyer's extraversion. किसने विधिशास्त्र को अधिवक्ताओं की बही मूर्खता कहा है? ऑप्शन है आपके, option A Savigny, option B Salmond, option C Julius Stone, option D Buckland. And the right answer is option C Julius Stone. Question number 9 है, which one of the following writers has divided jurisprudence into particular jurisprudence and general jurisprudence. निम्नलिखित में से किस लेखक ने विधिशास्त्र को विशिष्ट विधिशास्त्र और साधारण विधिशास्त्र में विभाजित करा है? आपके ऑप्शन है, option A Austin, option B Bentham, option C Holland and option D Salmond. And the right answer is option A Austin.
ऑस्टिन ने jurisprudence को जो है particular jurisprudence and general jurisprudence में डिवाइड करा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैसे तो सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी को आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। A comparative method of study in law was introduced by, विधि के तुलनात्मक अध्ययन को किसके द्वारा प्रतिपादित करा गया था? आपके ऑप्शन है Savigny, option B Maine, option C Hart and option D Kelsen. And the right answer is option B Maine. यानी कि विधि का जो तुलनात्मक अध्ययन था वो मेन ने करा था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, the following has the legal personality in India. Bharat में निम्नलिखित को विधिक व्यक्ति प्राप्त है। Option A Union of India, option B the President of India, option C the Prime Minister of India and option D all of the above. And the right answer is option D all of the above. Question number thirteen है, the doctrine of social engineering propounded by, सामाजिक इंजीनियरिंग के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने करा था? ऑप्शन है आपके Hart, option B Roscoe Pound, option C Kelsen and option D Austin. And the right answer is option B Roscoe Pound. जो सोशल इंजीनियरिंग का सिद्धांत है वो रोस्को पॉन्ड ने प्रतिपादित करा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who amongst the following jurist is the propounder of historical school. निम्नलिखित विधि शास्त्रियों में से किसे विधिशास्त्र की ऐतिहासिक शाखा का प्रवर्तक माना जाता है? ऑप्शन ए है Friedrich von Savigny, option B Hegel, option C Karl Marx, option D Ihering. And the right answer is option A Friedrich von Savigny. Savigny को जो है हिस्टोरिकल स्कूल का प्रोपाउंडर माना जाता है। फ्रेडरिक वॉन सेविनी को जो है हिस्टोरिकल स्कूल यानी कि ऐतिहासिक शाखा का प्रवर्तक माना जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, which one of the following school is related to this ideology, the law is found, it is not created, it is self existent. निम्नलिखित विचारधाराओं में से कौन सी एक विचारधारा से जुड़ी है कि विधि पाई जाती है, बनाई नहीं जाती है, ये स्वयं विद्वान है, यानी कि विधि पाई नहीं जाती है और ना ही बनाई जाती है, खुद में विद्वान है। यह कौन से स्कूल की आइडियोलॉजी है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए एनालिटिकल स्कूल यानी कि विश्लेषणात्मक विचारधारा, ऑप्शन बी हिस्टोरिकल स्कूल यानी कि ऐतिहासिक विचारधारा, ऑप्शन सी सोशियोलॉजिकल स्कूल समाजशास्त्रीय विचारधारा, ऑप्शन डी रियलिस्टिक स्कूल यानी कि यथार्थवादी विचारधारा। And the right answer is option B historical school.
हिस्टोरिकल स्कूल के अकॉर्डिंग जो है law is found not created, it is self existent, यानी कि विधि पाई जाती है, बनाई नहीं जाती है, ये खुद में विद्यमान है, यानी कि विधि पहले से ही विद्यमान है। क्वेश्चन नंबर 16 है, according to which school of jurisprudence law is the manifestation of general national spirit. विधि शास्त्र की किस शाखा के अनुसार विधि सामान्य लोक चेतना का प्रकटीकरण है? ऑप्शन ए एनालिटिकल स्कूल यानी कि विश्लेषणात्मक विचारधारा, option B historical school, option C sociological school, option D realistic school. And the right answer is option B historical school यानी कि ऐतिहासिक विचारधारा। क्वेश्चन नंबर 17 है, father of Voulgaris theory is. लोक चेतना के सिद्धांत के जनक हैं। Option A Salmond, option B Savigny, option C Kelsen, option D Austin. And the right answer is option B Savigny. लोक चेतना के सिद्धांत जो था यानी कि वोल्गिस थ्योरी जो थी वो सेविनी ने दी थी। क्वेश्चन नंबर 18 है, the nature of the law is not universal like language, it change with individuals and times. This statement related to principle. विधि की प्रकृति सार्वभौमिक नहीं है, भाषा की भांति यह व्यक्तियों की काल के साथ परिवर्तित होती रहती है। यह कथन किस सिद्धांत से संबंधित है? ऑप्शन ए सोशल यूटिलिटेरियनिज्म, सामाजिक उपयोगितावाद से, ऑप्शन बी वोल्गिस्ट यानी कि लोक चेतना से, option C social engineering, option D social solidarity यानी कि सामाजिक समेकता से। And the right answer is option B Voulgaris. Question number 19 है, who is the most prominent jurist of philosophical school. दार्शनिक विचारधारा का प्रमुख विधिशास्त्री कौन था? Option A Hegel, option B Herbert Spencer, option C Sir Henry Maine, option D Max Weber. And the right answer is option A Hegel. Question number 20 है, according to Austin science of jurisprudence related to. Austin के अनुसार विधिशास्त्र का विज्ञान संबंधित है। ऑप्शन ए मोरालिटी यानी कि नैतिकता से, ऑप्शन बी पॉजिटिव लॉ यानी कि विध्यात्मक विधि से, ऑप्शन सी डिवाइन लॉ यानी कि दैवीय विधि से, and option D natural law यानी कि प्राकृतिक विधि। And the right answer is option B positive law यानी कि विध्यात्मक विधि से। क्वेश्चन नंबर 21 है, who amongst the following jurist whose theory was it named natural law of variable contents. निम्नलिखित विधि शास्त्रियों में से किसके सिद्धांत को परिवर्तनीय अंतर्वस्तु वाली नैसर्गिक विधि का नाम दिया गया?
Option A Thomas Aquinas, option B Saint Augustine, option C Paul and option D R Stammler. And the right answer is option D R Stammler. Next question है which one of the following jurist of natural law school related to ancient principle. अब नेचुरल लॉ के स्कूल्स को भी चार प्रिंसिपल में डिवाइड करा गया है। प्राकृतिक विधि विचारधारा है यानी कि नेचुरल लॉ स्कूल है, उसको भी चार पार्ट्स में डिवाइड करा गया है, यानी कि चार प्रिंसिपल में डिवाइड करा गया है, जिसमें से है प्राचीन सिद्धांत यानी कि एंशियंट प्रिंसिपल, मध्यकालीन सिद्धांत यानी कि मिडिएवल प्रिंसिपल्स, पुनर्जागरण काल के सिद्धांत यानी कि रेनेसेंस प्रिंसिपल, और है आधुनिक सिद्धांत यानी कि मॉडर्न प्रिंसिपल्स। क्वेश्चन नंबर 22 था which one of the following jurist of natural law school related to ancient principle. निम्नलिखित विधि शास्त्रियों में से कौन प्राकृतिक विधि विचारधारा के प्राचीन सिद्धांत से संबंधित है? ऑप्शन है Aquinas, option B Kohler, option C Grotius and option D Socrates यानी कि सुकरात। The right answer is option D Suqrat यानी कि सोक्रेटिस। तो जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि प्राकृतिक विधि विचारधारा जो है यानी कि नेचुरल लॉ स्कूल है, उसके चार प्रिंसिपल हैं और चारों प्रिंसिपल के अलग अलग जूरिस्ट हैं, अलग अलग विधि शास्त्री है। तो सोक्रेटिस जो है नेचुरल लॉ स्कूल के एंशियंट प्रिंसिपल के जूरिस्ट हैं। क्वेश्चन नंबर 23 है the idea of natural law is related to. नैसर्गिक विधि यानी कि प्राकृतिक विधि का विचार संबंधित है। Option A the French revolution यानी कि फ्रेंच क्रांति से, option B American independence war यानी कि अमेरिका स्वाधीनता संग्राम से, ऑप्शन सी ग्रीक आइडियोलॉजी यानी कि यूनानी विचारधारा से, ऑप्शन डी रोमन लॉ यानी कि रोमन विधि से। And the right answer is Greek ideology, option C, यानी कि जो नेचुरल लॉ का आइडिया है वो ग्रीक आइडियोलॉजी से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who gave religious character to natural law. नैसर्गिक विधि यानी कि प्राकृतिक विधि को धार्मिक चरित्र दिया गया था। Option A Plato, option B Aristotle यानी कि अरस्तु, option C Saint Augustine, option D Thomas Aquinas. And the right answer is option C Saint Augustine. Saint Augustine ने जो है नेचुरल लॉ को रिलीजियस कैरेक्टर दिया था यानी कि धार्मिक चरित्र दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है who laid the foundation of natural law. नैसर्गिक विधि यानी कि प्राकृतिक विधि की आधारशिला किसने रखी थी? Option A Heraclitus, option B Aristotle, option C by Austin, option D Hobbes. And the right answer is Heraclitus.
option A. Question number 26 है, who is the father of English jurisprudence. निम्नलिखित में से किसे अंग्रेजी यानी कि आंग्ल विधिशास्त्र का जनक कहा जाता है? Option A Bentham, option B Austin, option C Salmond and option D Roscoe Pound. And the right answer is option B Austin. Question number 27 है, father of American realism, American यथार्थवाद के जनक हैं। Option A Jerome Frank, option B Gray and Holmes, option C Jeremy Bentham, option D Austin and Bentham. And the right answer is option B Gray and Holmes. Question number 28 है, who said that right is an interest recognised and protect by law. किसने कहा कि अधिकार विधि के द्वारा मान्यता प्राप्त और संरक्षित हित है? Option A Ihring, option B Austin, option C Holland, option D Kelsen. And the right answer is option A Ihring. Question number 29 है, the propounder of purpose theory of personality is, व्यक्तित्व के प्रयोजन सिद्धांत का प्रवर्तक है। Option A Bruns, option B Becker, option C Plagnol, option D Barker. And the right answer is option A Bruns. Question number 30 है, fiction theory is related to which of the following concept. कल्पना सिद्धांत निम्नलिखित अवधारणाओं में से किससे संबंधित है? ऑप्शन ए ऑनरशिप यानी कि स्वामित्व से, ऑप्शन बी लाइबिलिटी यानी कि दायित्व से, ऑप्शन सी जस्टिस यानी कि न्याय से, ऑप्शन डी लीगल पर्सनालिटी यानी कि विधिक व्यक्तित्व से। And the right answer is option D legal personality यानी कि विधिक व्यक्तित्व से। क्वेश्चन नंबर 31 है, who said that jurisprudence is the eye of law. किसने कहा कि विधिशास्त्र विधि का नेत्र है? Option A Maine, option B Savigny, option C Pound and option D Laski. And the right answer is option D Laski. Question number 32 है, a duty arising out of violation of another duty is called. किसी अन्य कर्तव्य के उल्लंघन से जो कर्तव्य उत्पन्न होता है उसे कहते हैं। ए लीगल ड्यूटी यानी कि विधिक कर्तव्य, बी रिलेटिव ड्यूटी यानी कि सापेक्ष कर्तव्य, सी इम्परफेक्ट ड्यूटी यानी कि अपूर्ण कर्तव्य and option D secondary duty यानी कि द्वितीयक कर्तव्य। And the right answer is option D secondary duty, द्वितीयक कर्तव्य।
A duty arising out of violation of another duty is called secondary duty, यानी कि किसी अन्य व्यक्ति के कर्तव्य के उल्लंघन से जो कर्तव्य उत्पन्न होता है उसे कहते हैं द्वितीयक कर्तव्य, यानी कि सेकेंडरी ड्यूटी। क्वेश्चन नंबर 33 है, which one of the following are the main theories of legal rights, यानी कि निम्नलिखित में से कौन विधिक अधिकार के मुख्य सिद्धांत में से है। Option A will theory and interest theory, यानी कि इच्छा सिद्धांत और हित सिद्धांत। B interest theory and concession theory, यानी कि हित सिद्धांत और रियायत सिद्धांत। C interest theory and realist theory, यानी कि हित सिद्धांत और यथार्थवादी सिद्धांत। And option D will theory and fiction theory, यानी कि इच्छा सिद्धांत और कल्पना सिद्धांत। And the right answer is option A will theory and interest theory, यानी कि इच्छा सिद्धांत और हित सिद्धांत जो है विधिक अधिकार के मुख्य सिद्धांत से हैं। क्वेश्चन नंबर 34 है, Austin is the palm tree in jurisprudence, this is the statement of. Austin विधिशास्त्र में ताड़ का वृक्ष है, यह कथन है। Option A C K Allen, option B Laski, option C Maine and option D Salmond. And the right answer is option A C K Allen. Question number 35 है, in the dark age natural law was given in a new interpretation by. अंधकार युग में नैसर्गिक विधि को नया निर्वचन दिया गया। Option A Thomas Aquinas, option B Saint Augustine, option C Paul, option D Ulpian. And the right answer is option B Saint Augustine. Saint Augustine ने जो है डार्क एज में नेचुरल लॉ को एक नया इंटरप्रिटेशन दिया था, यानी कि अंधकार युग में प्राकृतिक विधि को एक नया निर्वचन दिया था। तो ये थे jurisprudence के बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ जो अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। इन क्वेश्चन को लाइटली ना लिएगा, सारे क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ लिएगा। और एक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी बात ध्यान दिएगा, इस video के पहला comment ज़रूर चेक कर लीजिएगा। अगर इस video को बनाने में कोई गलती हो गई होगी तो मैं उसको उस कमेंट्स में सही कर दूंगा, तो video का पहला comment ज़रूर चेक कर लीजिएगा, मैं उसको पिन कर दूंगा। वैसे गलती होने की पॉसिबिलिटी एकदम नहीं है क्योंकि मैंने 2 से 3 बार चेक कर ली है। फिर भी अगर किसी तरह की कोई गलती हो गई होगी तो मैं उसको कमेंट्स में करेक्ट कर दूंगा, तो इसलिए video का पहला comment ज़रूर चेक कर लीजिएगा, वैसे गलती नहीं होगी। अगर आपको video अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा। अगर आप एक लॉ स्टूडेंट हैं तो ये चैनल आपके लिए है।